9 अप्टूबर 2024 देर रात खबर आई की भारत के रतन का निधन हो चुका है बिजनेस मैन और टाटा संस के पूर्व चेर्मैन रतन टाटा अब इस दुनिया में नहीं रहे टाटा कंपनी के देश भर में कई बड़े बिजनेस और वेंचर्स हैं जिसमें से एक है मुंबई का ताज होटल अब मुंबई के ताज से भी एक बड़ी खबर मिली है दर αसल इस दुख़त घटना के बाद मुंबई के ताज होटल ने सभी समारोह रद्द कर दिये हैं ताज होटल से रतन टाटा का हमेशा से ही गहरा लगाब रहा है हालांकि ताज ही नहीं, देश भर में रतन ताटा के निधन के बाद शोक की लहर है 26-11 को मुंबई आतं की हमलों से गुँझ उठा था ताज होटल के गुंबद में लगी आग कोई नहीं भोल सकता क्रीबन 3 दिनों तक मुंबई का ताज सुर्खियों में रहा इस दौरान होटल में ठहरे कई लोगों की जान गई गोलिबारी और धमाकों से मुंबई की आनवान शान ताज होटल को बड़ा नुकसान हुआ और यही वो समय था जब ताज होटल को फिर से खड़ा करने के लिए रतन ताटा ने जी जान लगा दी आतंकवादी हमने के बाद ताज होटल को रीकंस्ट्रक्ट किया गया इसमें रतन ताटा ने बड़ा रोल निभाया उनकी याद में ताज के सभी सेलिबरेशन्स और इवेंट्स को रोक दिया गया है यह कदम रतन ताटा के प्रतिगहरा सम्मान दिखाता है इससे आप ये भी समझ सकते हैं कि ताटा परिवार और ताज होटल के बीच कितना खास जुडाव है। ये भी बताते चलें कि ताटा ग्रूप के जहांगिर रतन जी दादा भोई ताटा ने ताज होटल को बनवाया था। उन्हें श्रधाजली दे रहे हैं। नेताओं से लेकर आम जनता तक सभी ने समवेदनाय प्रकट की हैं। वाकई शांत व्यक्तित्व और समाज सेवा के लिए रतन ताटा को हमेशा याद किया जाएगा। इसे भारत हमेशा याद रखेगा। रतन ताटा का मानना था कि कोई भी कारोबार सिर्फ फाइदा या पैसे कमाने के लिए नहीं बलकि समाज की भलाई के लिए भी होना चाहिए। रतन ताटा ने हमेशा समाज के कमजोर वर्गों के लिए काम किया और उनकी परेशानियों को समझा है। यही वजह है कि भारतवासी उन्हें श्रधा और सम्मा से याद कर रहे हैं। किया जाएगा।